तो इसको अनबॉक्स कैसे करूं मैं, देखिए दोस्तों नौ रुपये की एम आर पी है यहाँ पे, का दस रुपये एम आर पी है, वो तो मुझे पता ही है। देखिए देखिए यहाँ पे दस रुपये की एम आर पी है दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग, यकीन है कि आप लोग अच्छे होंगे दोस्तों। Dukaanwala youtube channel का स्वागत है दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं Unicharm की mamy poko pants के बारे में, जानेंगे इसकी होलसेल रेट और रिटेल में होने वाली मार्जिन के बारे में। उससे पहले अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब अभी कर दें क्योंकि बाद में आप लोग भूल जाते हो, सब्सक्राइब नहीं करते। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों ये रही हमारी mamy poko pants जो कि s size में है और एन बी साइज़ में है, जो कि बहुत ही ज़्यादा जिसकी बिक्री है दोस्तों। अभी इसकी बिक्री बढ़ चुकी है क्योंकि बरसात है दोस्तों और शीतलहरी जो आती है दोस्तों, कड़ाके की ठंड आती है जिसमें कपड़ा वपड़ा नहीं सूखता है, उसमें बहुत ही ज़्यादा बिक्री हो जाती है, उसकी मार्जिन भी बहुत ही कम हो जाती है दोस्तों। अभी जो प्रॉफिट मार्जिन उससे आधी प्रॉफिट मार्जिन आपको तभी देखने को मिलती है, इसीलिए अभी से लोग इसे स्टॉक कर रहे हैं दोस्तों, पेटी का पेटी भर लेते हैं जो कि ठंडी में कमाया जा सके जब इसकी डिमांड हो और स्कारसिटी हो। डिमांड और स्कारसिटी एक साथ होता है तो प्रॉफिट बहुत ही ज़्यादा होता है दोस्तों, ये आपको पता ही होगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। अगर मुद्दे की बात की जाए तो पहले इसकी क्वांटिटी जान ले दोस्तों। तो अगर पहले बात किया जाए दोस्तों एन बी साइज़ के बारे में, जो कि आपको पाँच किलो तक ये सोख सकता है, यानी कि हैंडल कर सकता है, अपने में सोख सकता है। यहाँ पे देखिए दोस्तों नेट क्वांटिटी इसकी दो सौ चालीस पीसेस हैं इसमें और आठ पीसेस की पत्ता आती है दोस्तों, तीस लाइन है तो आठ त्रिक चौबीस यानी कि दो सौ चालीस पीसेस हैं इसमें, तीस पत्ता आपको देखने को मिलती है आठ पीसेस के साथ। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों s size के बारे में अगर बात किया जाए तो चार से आठ किलो तक ये सोख सकता है, अपने में ऑब्जर्व कर सकता है। इसकी क्वांटिटी अगर बात देख देख लीजिए दोस्तों आप, दो सौ चालीस इसमें भी क्वांटिटी है, दस पत्ता मतलब दस पीसेस के पत्ता के साथ चौबीस लाइन है यहाँ पे, यानी कि दो सौ चालीस पीसेस हैं। Mamy poko pants standard quality है यहाँ पे दोस्तों। और Unicharm आप देख सकते हो, इसका Unicharm सील है, Unicharm की तरफ से ये मैन्युफैक्चर की जाती है दोस्तों, ऑल ओवर इंडिया चलती है ये। बहुत ही तगड़ी मार्जिन भी मिलती है इसमें, बहुत ही ज़्यादा डिमांड भी है इसकी। तो आपको दिखा दूँ खोल के, आपको अनबॉक्स करके दिखा दूँ दोस्तों पहले तो। तो इसको अनबॉक्स कैसे करूँ मैं, चलिए आपके लिए तगड़ा सा एक अनबॉक्सिंग हो गया, फाड़ ही दिए इसको। देखिए दोस्तों नौ रुपये की एम आर पी है यहाँ पे, नौ रुपये की एम आर पी है। जैसा कि मैंने पहले ही बताया था दोस्तों, यहाँ पे आठ पीसेस के साथ ये पत्ता एक मिलेगा आपको। ये आप रिटेल में बेचोगे, मतलब कि छोटे दुकानदारों को आप ऐसे ही दोगे। नौ रुपये की एम आर पी में एन बी साइज़ का ये mamy poko pants है। न्यू बॉर्न बेबी, जो एन बी मतलब न्यू बॉर्न बेबी। और स्मॉल का भी बात की जाए दोस्तों यहाँ पे तो स्मॉल का तो दस रुपये एम आर पी है, वो तो मुझे पता ही है। देखिए ये रही पूरी की पूरी पेटी। देखिए यहाँ पे दस रुपये की एम आर पी है दोस्तों, s size है, mamy poko pants स्टैंडर्ड। देखिए और भी देख लीजिए। यहाँ तक तो दोस्तों इसकी डिस्क्रिप्शन और अनबॉक्सिंग के बारे में बात हुई। अब मुद्दे की बात कर ली जाए दोस्तों, यानी कि इसकी होलसेल रेट। अगर इसकी होलसेल रेट अगर बात किया जाए दोस्तों, पता करेंगे हम लोग साथ में। ऐसा इसीलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि लाइव आपके पास मैं कैलकुलेट करके दिखाऊंगा जो कितना इसका प्रॉफिट मार्जिन है, कितना क्या कुछ है, कैलकुलेट साथ में मेरे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, पहला तो हम बात कर लेंगे दोस्तों दस रुपये की एम आर पी जो है दोस्तों, यहाँ पे s size का जो ये पेटी है आप देख सकते हो सत्रह सौ पचास रुपये आपको लगाया गया है। सत्रह सौ पचास डिवाइडेड बाय दो सौ चालीस, देख सकते हो आप यहाँ पे सात रुपया उनतीस पैसा, यानी कि सात रुपया तीस पैसा आपको खरीद पड़ता है एक दस रुपये वाला mamy poko pants. यानी कि आप आसानी से पता लगा सकते हो जो सात रुपये उनतीस पैसा है तो आपका कितना हो गया, छब्बीस परसेंट प्रॉफिट मार्जिन, मतलब सॉरी सत्ताईस, सत्ताईस परसेंट मेरे हिसाब से हो गया, सत्ताईस परसेंट है प्रॉफिट मार्जिन इसका। देखिए सत्ताईस परसेंट आपको प्रॉफिट मार्जिन मिलता है। ये सात रुपया तीस पैसा में खरीद पड़ता है दोस्तों, और ये आठ रुपये में बिकता है रिटेल में, मतलब कि छोटे दुकानदारों को अगर आप बेचोगे तो अस्सी रुपये का एक पत्ता बिकता है दस पीसेस का। तो यहाँ पे दोस्तों साढ़े सत्रह सौ का ये पेटी मिला है हमको, इसमें माल है दोस्तों चौबीस सौ का। और अगर आप खुदरा में लेके अगर बेचते हो, जो कि आसानी से बिक जाता है, यहाँ पे साढ़े सत्रह सौ का, यानी कि साढ़े छः सौ रुपये आप आसानी से बचा सकते हो। जो कि जो सीज़न आपका डिमांडेबल रहता है, जैसे कि ठंडी शीतलहरी होता है दोस्तों, जिसमें कपड़ा नहीं सूख पाता है, उसमें आसानी से आप दो सौ चालीस पीस बेच सकते हो, एक छोटे दुकानदार भी हो तो। तो उसमें साढ़े छः सौ का मुनाफा एक पेटी पे आसानी से कमाया जा सकता है। उसके बाद बात किया जाए दोस्तों पंद्रह सौ पचासी, जो कि एन बी साइज़ का जो ये नौ रुपये वाली एम आर पी है, उसकी है पंद्रह सौ पचासी, यानी कि इसमें दो सौ चालीस पीसेस हैं, तो छः रुपया साठ पैसा। तो इसमें भी ऐसा ही सत्ताईस से छब्बीस से सत्ताईस परसेंट का प्रॉफिट मार्जिन है दोस्तों। नौ रुपये ये एम आर पी है। तो, तो इसका अगर बात किया जाए दोस्तों होलसेल रेट के बारे में, तो इसकी ख़रीद आपको कितनी पड़ी थी देख लेते हैं फिर से, छः रुपया साठ पैसा और सात रुपये ये बिकता है, सात रुपये बेचते हैं। तो आप समझ सकते हो जो सात रुपये है तो छप्पन रुपये की यहाँ पे बिकती है दोस्तों।
सात रुपये की पीस है और सात छप्पन रुपये आठ पीसेस का यहाँ पे लगाता है दोस्तों होलसेल में। और अगर बात की जाए दोस्तों इसकी बिक्री के बारे में तो बहुत ही ज़्यादा बिक्री होती है दोस्तों। मेरे मेरे पास यहाँ पे दुकानदार सबसे ज़्यादा ले जाते हैं। अगर बात की जाए बिक्री के बारे में तो ज़्यादा दुकानदार के हाथ से हम लोग बेचते हैं, क्योंकि हमारा दुकान भारी भरकम है, बहुत ही ज़्यादा बिक्री है, बहुत ही ज़्यादा बड़ा दुकान है दोस्तों। और करीब 25 से 30 स्टोर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, छोटे मोटे कटघारा वगैरह खोखा वगैरह मिला के अगर बात करें तो बहुत ही सारे दुकान हम लोगों से ख़रीदारी करते हैं, ले जाते हैं। तो ये मामूली बात है दोस्तों, इतना हम लोग सेल कर सकते हैं आसानी से। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं समझता हूँ कि आपको जानकारी मिल चुकी होगी, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है मेरे हिसाब से। अभी इसका प्रॉफिट मार्जिन इतना है दोस्तों, अगर शीतलहरी आ गया या फिर कुछ आ गया तो इसका प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाता है, क्योंकि ये लोग स्टॉक करके रख लेते हैं पहले ही और डिमांड बहुत ही ज़्यादा हो जाता है अचानक से और मिलता नहीं रहता है माल, तो इसीलिए इसका प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाता है, बिक्री ज़्यादा हो जाता है। तो ठंडी में इसकी रेट ज़्यादा बढ़ जाती है, प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाता है। तो यही जानकारी थी आज की। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब अभी कर दें और जुड़े रहें Dukaanwala के साथ और भी ऐसे नए नए वीडियोस देखने के लिए। तब तक के लिए अलविदा, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। Thank you दोस्तों।